चीन ने 2020 में शहरों को प्रकाश मान बनाने के लिए आर्टिफिशल चंद्रमा लॉंच करने की योजना बनाई है इसके अंतरगत एक शहर एक आर्टिफिशल चंद्रमा लॉंच करने की योजना है ये क्रत्रिम चंद्रमा 50 मील तक प्रकाश करेगा पीपल्स डेली के अनुसार 2020 में दक्षिर पश्चिम शहर्द चेंगदू पर लॉंच होने वाले आर्टिफिशल चंद्रमा की रोश्णी वास्तविक चंद्रमा से आठ गुनस ज्यादा होगी आर्टिफिशल चंद्रमा से शाम को जोरदार चमक पैदा होगी अधिकारियों ने परियोजना को लेकर कुछ विवरण जारी किये हैं लेकिन कहते हैं कि ये विचार एक फ्रांसी सी कलाकार से प्रेरित है जिसने प्रत्वी पर लटकते दरपणों के हार का अनुमान लगाया था चेंगदू Aero Space Science and Technology Micro Electronics System Research Institute Company Limited के चेर्मेन वू शेंफेंग ने 10 अक्टूबर को शेहर में कारिकरम में योजना का खुलासा किया ये 2020 में लॉंच होने पर चेंगदू की रात उजाला पूर बनाने के लिए चंद्रमा का पूरक होगा ये संभावित रूप से पारंपरी की स्ट्रीट लाइट्स को हजाने के लिए काम करेगा क्रत्रिम चंद्रमा को 10 से 80 किलोमीटर चोड़ाई के बीच एक छेत्र को प्रकाश देने के लिए नियंत्रित किया जा सकता है